नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Fine Knowledge Hindi Channel में दोस्तों दुनिया में एक भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो कार को खरीदते समय उत्साहित में हो और इससे भी जादा महतुपूर्ण बात ये है कि आपने इसमें काफी निवेश किया होता है कार को खरीदना अपने आप में एक बहुत ही कठिन काम है इसका एक कारण कार के विकल्पों की संख्या भी है चाहे वो किसी भी सेग्मेंट की कार हो और दूसरी बात, Variant, Engine, Transmission इतने सारे आप्शन जो आपको बहुत ही Confuse कर सकते हैं तो दोस्तो चीजों को आसान बनाने के लिए हमने आपके लिए यहाँ पे 10 ऐसी बाते बताई हैं जिसको आप कार खरीदते समय जरूर ध्यान रखें तो दोस्तो इसके साथ ही साथ मैं आपको वीडियो के आखिर में एक Bonus Tips भी दूँगा जो आपकी कार की Maintenance Cost कम करने में और Mileage को बढ़ाने में मदद करेगी और आपको कार बेचते समय उसकी Resale Value भी अच्छी मिलेगी तो दोस्तो सबसे पहले हम आपको ये निर्धारित करने की सलाह देते हैं कि आप अपनी कार पर कितना पैसा खर्च करने को तयार हैं अगर आप अपने सपनों की कार खरीबने की योजना बना रहे हैं तो पैसा ही एक ऐसी चीज है जो एक बाधा हो सकती है यहां भारत में सभी कार निर्माता सौदे को आकरशक बनाने के लिए कार का एक शोरूम प्राइस बताते हैं जिसमें RTO, Insurance और Other Charges Include होते हैं साथ ही कुछ कंपनीज आपसे Handling Charge भी लेती हैं यह सारे Charges मिला कर आपको आपकी कार को बहुत ही महंगा कर देते हैं तो दोस्तो कार का बजट बनाते समय इस बात का ध्यान रखें कि आपको एक शोरूम प्राइस पे देड़ से 2 लाख रुपए उपर देने पड़ सकते हैं दोस्तो आप अपने उप्योग के आधार पर पेट्रोल, डीजल, इलक्रिक या CNG में से कोई भी फ्यूल टाइप चुन सकते हैं तो अगर आपकी प्राइरटी फ्यूल की अविलिबिलिटी है तो आपको पेट्रोल या डीजल कार में से एक का चुनाओ करना चाहिए क्योंकि CNG और इलक्रिक के री फ्यूल स्टेशन पेट्रोल और डीजल की तुलना में हर जगे अविलिबिल नहीं हैं दोस्तों CNG और इलक्रिक कार को आप आम तोर पे तब कंसीडर कर सकते हैं जब आपका ट्राइवल जादा तर आपके शहर में होता है और आप किसी बड़े शहर में रहते हैं जहां पे CNG और इलक्रिक के री फ्यूल स्टेशन आसानी से मिल जाते हैं तो दोस्तों इसके साथ जब हम बात करते हैं running cost की तो electric cars सबसे ज़्यादा किफायती साबित होती है। और कुछ राज्यों में इसको खरीदने पर जो registration tax देना होता है उस पर भी छूट मिलती है। तो दोस्तों अगले पहलू पर आते हैं body type हमें यकीन है कि आप इसके सारे प्रकार को जानते होंगे पर हम थोड़ी जानकारी उनको दे देते हैं जिनको इस बारे में नहीं पता है। सबसे चोटी होती है। तो दोस्तों अगर आपको parking की समस्या है, hatchback आपके लिए बिलकुल सही साबित हो सकती है। यह चोटी family के लिए एक बहुत ही अच्छा option है। शहर के traffic को beat करना इस car से बाकी car की तुलना में बहुत ही आसान होता है। और दोस्तों sedan उस segment की car है जिसकी car बहुत ही luxurious होती है। इसका लंबा wheelbase कार के अंदर एक बहुत ही अच्छा space provide करता है। ऐसी cars का एक negative point यह है कि इन में ground clearance बहुत ही कम होता है। तो अगर आपका रास्ता उबर खाबढ़ है तो इसको चलाने में आपको problem हो सकती है। तो दोस्तों बात जब हम SUV की करते हैं तो इस बात से इन car नहीं किया जा सकता कि पिछले एक दशक में बड़ी लंबी SUVs ने जादा तर खरिकदारों को अकरशित किया है। आखिरकार वो कुछ ऐसा पेश करती हैं जो किसी और segment की car provide नहीं करती। जैसे कि कहीं भी कैसी भी road पर travel करना इसकी एक विशेश्चता है और ये ride comfort से समझोता कि ये बिना करती है। कार के engine को compare करते समय बहुत सारे ऐसे terms आ जाते हैं जो हमें समझ नहीं आते हैं जैसे BHP या torque ये सब क्या होता है। तो दोस्तों बहुत सरज़शब्दों में आप ये समझ सकते हैं कि BHP top speed और acceleration के लिए responsible होता है। और torque कितना load एक car बिना performance में गिरावट लाए उठा सकती है इसको हम torque से नापते हैं। जादा BHP मतलब जादा powerful car होता है। कार को खरीदते समय तोर्क से जादा BHP को प्राक्मित्ता देनी चाहिए। दोस्तों कार में दो टाइब के transmission आते हैं एक automatic दूसरा manual और इसको चलाते समय आपको clutch का प्रयोग नहीं करना पड़ता जो driving को आसान बनाता है। वहीं दूसरी तरफ manual transmission में आपको gear shifting खुद से करनी पड़ती है जो traffic में एक ठका देने वाला अनभव करा सकती है। दोस्तों automatic cars को चलाना manual cars की तुलना में ज़्यादा आसान होता है। दोस्तों safety rating को ध्यान में रखते हुए कई car assessment agencies car को कई parameter पे test करती हैं जिसके बाद उनकी एक safety rating दी जाती है। ये safety ratings agency अपनी website पे और car aggregator के platform पे publish करी जाती है। जो आप आसानी से internet पे check कर सकते हैं जिसमें से एक प्रमुक agency global and cap है जिसकी मानिता पूरे wish में है। दोस्तों car की जितनी जादा rating होती है उतनी safe मानी जाती है। दोस्तों car खरीदने का फैसला करना कठिन होता है और उससे भी जादा कठिन उसका रख रखाओ या maintenance होता है। दोस्तों आपको ये research जरूर करनी चाहिए कि आपकी selected car की सालाना maintenance cost कितनी आती है। क्योंकि ऐसा बहुत बार देखा गया है कि गलत कार का चुनाव करने पे आपको आवशक्ता से अधिक पैसा उसको maintain करने पे खर्च करना पड़ता है। दोस्तों कार खरीदते समय पुनह विक्री के बारे में सोचना एक बुद्धिमानी भरा निर्णा है जो भारत के लगबग हर व्यक्ति द्वारा अपनाया जाता है। इसलिए दोस्तों आपको ऐसी कार का चुनाव करना चाहिए जिसको बेचने पे आपको उसका अच्छा पैसा मिल सके। कार की Resale Value किस कंपनी की कार है बहुत हद तक इस बात पे भी निर्भर करता है। इसलिए Resale Value को ध्यान में रखकर अपनी मन पसंद कार का चुनाव करें। दोस्तों एक ही कार में Base Model से लेकर के Top Model तक कई Variants आते हैं। कार वेरियंट अपने Budget और यूज होने वाले Features के आधार पे करें। कई बार ऐसा देखा जाता है कि कार को खरीदने के बाद Car Owners कई Feature का Use भी नहीं करते। जो उनको कार में Offer किया जाता है। इसलिए अपने Variant का चुनाव ध्यान से करें। आखिर में कार को Short List करने के बाद Try करना ना भूले। यहां पर यह जाचना बहुत जरूरी है कि कार चलने में कैसी है। इसके अलावा क्लच और उसके वजन की जाच करने। और सबसे महात्रपून बात अगर यह आपकी पहली Personal Car है तो आपको Test Drive जरूर लेनी चाहिए। तो दोस्तों आखिर में मैं आपको कुछ Bonus Tips देने वाला हूँ जो आपके कार खरीदने के Experience को और भी जादा Seamless बना देगा। अपनी कार requirement के हिसाब से 2-3 कार को Short List कर ले। Short Listed Car का Mileage ARAI और CMVR पर चेक कर ले। Short Listed Car के Service Center की Location और Availability को जरूर जान ले। दोस्तों एक ही शहर में एक ही ब्रैंड के कई सारे डीलर होते हैं। तो आप Make Sure करें कि जब भी आप कार लेने जाएं तो आप सारे डीलर से Quotation ले ले। और जो डीलर आपको सबसे अच्छा Price Offer कर रहा हो उसी डीलर से अपनी कार Purchase करें। दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको कुछ mileage tips भी देता हूँ कि service टाइम पर करवाएं। टायर प्रेशर को हफते में एक बार जरूर चेक कराएं। फ्यूल हमेशा authorized fuel station से ही भरवाएं। दोस्तों हमेशा कार को accelerate करते समय हलके पाउं से कराएं। और sudden breaks जरूरी होने पर ही लगाएं। और दोस्तों अगर आप अपनी कार 2 RPM पे लगातार चलाते हैं तो आपको सबसे अच्छा mileage मिलेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको कार खरीदने से संबंदित कुछ जरूरी जानकारी मिली होगी। ऐसली और इंट्रेस्टिंग जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे मिस नहो सके।